हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं आप लोगों के साथ फिर से एक नए सेशन के साथ हाजिर हूँ और मैं आज के सेशन में बेसिकली आप लोगों के साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ जो मीन्स प्रोबेबल क्वेश्चन है आने वाले आपके CSIR examinations में, वो किस टॉपिक से हो सकते हैं और किस तरीके के हो सकते हैं। सो फ्रेंड्स, मैं होपफुल हूँ कि आप सभी अपने तैयारी को अच्छे से कैरी फॉरवर्ड कर रहे होंगे। काफ़ी कम समय रह गया आपके एग्जामिनेशन के लिए। सो फ्रेंड, अपने आप को बूस्टअप कर लीजिए, अपने प्रिपरेशन को पूरे नेक्स्ट मीन्स हाई लेवल पे ले जाइए और जितने भी हो सके आप पे, पेपर्स को सॉल्व करें पुराने प्रीवियस ईयर्स के, अपने जो मॉक पेपर्स है उसको सॉल्व करें, अपने रिवीजन को अच्छे से करते रहें, जो शॉर्ट नोट्स बनाए हैं उसको फ्रिक्वेंटली रिवाइज करें। सो चलिए फ्रेंड्स, आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो बेसिकली आज मैं जो मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है CSIR examination के लिए जो आपके आने वाले हैं उसके लिए मैं कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस आपके लिए लेके आया हूँ। तो दो दिन रह गया आपके एग्जामिनेशन को, तो जल्दी से अपने आप को आप और भी ज़्यादा बूस्टअप कर लीजिए अपने प्रिपरेशन के लिए। तो मैं चार सेशन ले चुका हूँ आपके साथ और मैं ये आखिरी मेरा आज सेशन का ये आखिरी दिन है और ये बेसिकली आपका जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है उस पर बेस्ड होगा। तो स्टार्ट करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। तो आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है एक एप्टीट्यूड बेस्ड क्वेश्चन है। इस पर हमारा बेसिकली जो एक फैमिली रिलेशनशिप बेस्ड क्वेश्चन है, इसमें हमें कुछ रिलेशनशिप बतानी है। तो जो मैं गिवन डेटा है उसको मैं रीड आउट कर देता हूँ। बेसिकली यहाँ पे M N O P M N O P Q R, ये सिक्स मेंबर्स हैं फैमिली के, ठीक है। तो मैं बना लेता हूँ एक box M N O P Q R. हाँ, तो ये सिक्स मेंबर्स हैं किसी एक फैमिली में। एंड then आपका कुछ ये इनके बीच में कुछ आपस में रिलेशनशिप दिया हुआ है। अब मैं उसको रीड आउट कर लेता हूँ थोड़ा। यहाँ पे एम एन एन जो है मैरिड कपल है and M being the male member. Basically आपका एम एन एन एक मैरिड कपल है और एम आपके जो है ये मेल है, ठीक है। एंड then आपका P is the only son of O, P is the only son of O. तो अगर मैं यहाँ पे करूँ तो पी जो है ये ओ के इकलौते बेटे हैं। And then who is the brother of M, तो यहाँ पे पी ओ के सन है और एम के ब्रदर हैं। तो अगर मैं यहाँ पे करूँ तो ब्रदर, तो बेसिकली अगर पी एम के ब्रदर है तो एम भी पी के ब्रदर होंगे, तो दोनों के बीच में रिलेशनशिप ब्रदर का होगा। एंड then आपका Q is the sister of P, Q क्यू आपका पी की सिस्टर है। तो एंड then जो आपका नेक्स्ट डेटा ये है कि N is the daughter in law of R. N आपका मैं यहाँ पे अगर बोल दूँ तो आर की डॉटर इन लॉ है, तो डॉटर इन लॉ अगर मैं यहाँ से दिखाऊँ तो डॉटर इन लॉ हो गया, ठीक है। एंड आपको एक और यहाँ पे गिवन है कि एम एन एन जो है मैरिड कपल है, जो मीन्स इसका क्या है कि अगर एम मेल है तो एन फीमेल रही होंगी, और अगर मैरिड कपल है इसका मतलब एन एम की वाइफ रही होंगी, ठीक है। तो हमसे जो पूछ रहा है इस क्वेश्चन में पूछ रहा है कि how is P related to R. एक और चीज़ है कि ठीक है, N is the daughter in law of R whose husband has died, means R के हस्बैंड जीवित अब नहीं है, इसका मीन्स जो आर है बेसिकली हमारी फीमेल है, ये ये बेसिकली जेंडर के लिए एक डाटा दिया गया है। और आपका एक यहाँ पे और था एम आपका मेल है, ठीक है। एंड अगर पी अगर ओ के सन है तो मीन्स पी भी आपके मेल है। एंड अगर क्यू सिस्टर है पी की तो इसका मतलब आपका क्यू फीमेल है। एंड आपका एम एन एन तो मैरिड कपल है, तो अगर एम मेल है तो आपका एन फीमेल है, ठीक है। तो आपने ये जितने भी डाटा थे मैंने उसको एक अच्छे से रिप्रेजेंटेशन में शो कर दिया। अब हमसे पूछा गया है कि पी और आर के बीच में रिलेशनशिप क्या है, तो हमारा ये पी है, ये आर है, इनके बीच का हमें रिलेशनशिप बताना है। तो आप जैसा देख सकते हो कि पी आपके मीन्स एम के ब्रदर हैं एंड एम की वाइफ है N, and then N is daughter in law of R. Means ये अगर आप देखो तो ये दो जनरेशन ऊपर है आपका आर, मीन्स ये अगर ये आपका तो ये आपका अगर सन वाला जनरेशन हो गया तो ये आपका फादर वाला जनरेशन हो गया, एंड then आपका ये ग्रैंड वाला जनरेशन हो गया बेसिकली। तो अगर मैं यहाँ से ऑप्शन को देखना चाहूँ तो आपका एक ये ग्रैंड डॉटर है, एक ग्रैंड सन है, तो इसी में एक गैप आ रहा है आपका दो जनरेशन का, बाकी आपका ये दोनों तो कैंसिल आउट हो गया। तो अब मैं यहाँ से देखूँ तो पी मेल है आपका एंड आपका आर फीमेल है, तो अगर पी मेल है तो ग्रैंड डॉटर तो नहीं हो सकती पी, हम यहाँ पी का पूछा गया पी रिलेटेड टू आर, तो आपका ग्रैंड सन होना चाहिए इसका आंसर, तो आपका ये वाला भी कैंसिल हो गया। तो आपको इस तरीके से देखना पड़ेगा कि हमें क्या डेटा गिवन है, गिवन डेटा के बाद क्या हमसे रिक्वायरमेंट है, क्या पूछा गया है, और उसके बाद जो सही मीन्स ऑप्शन होगा उसको एलिमिनेट करके देखेंगे कि सही ऑप्शन क्या बैठ रहा है। तो हमारे यहाँ पे डी ऑप्शन सही होना चाहिए। तो अगर देखूँ इसका मैं तो बिल्कुल इसका सही आंसर डी है। तो ऐसे ही आप सिमिलर क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर सकते हैं जो भी रिलेशनशिप बेस्ड हो। प्रीवियस ईयर में ऐसे क्वेश्चन आ रखे हैं और इस बार भी पूरे चांसेस हैं कि आपको ऐसे क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। तो ठीक है, तो चलता हूँ मैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये भी आपका एप्टीट्यूड बेस्ड क्वेश्चन है, इसमें आपका बेसिकली एज पूछा गया है, मीन्स एज रिलेटेड क्वेश्चन है ये। तो यहाँ पे हमें बेसिकली रेशियो दिया हुआ है, रंगीता एंड शाहीन ठीक है, प्रेजेंट एज का रेशियो दिया गया है रंगीता एंड शाहीन का, तो मैं एक आर्बिट्रेरी वैल्यू मान लेता हूँ। रंगीता का एज मैं मान लेता हूँ एक्स और शाहीन का मान लेता हूँ वाई, ये प्रेजेंट डे का मान रहा हूँ मैं, ठीक है। एंड देन आपका after twelve years the ratio of their ages will be seven is to sixteen, ठीक है। तो बेसिकली जो पहला अगर मैं रेशियो लिखूँ जो एजेस का है वो आपका रंगीता और शाहीन का रेशियो मीन्स एक्स अपॉन में वाई। रेशियो को फ्रैक्शन के फॉर्म में भी रिप्रेजेंट कर सकते हो, तो यहाँ से ये आपका हो जाएगा x upon y equal six upon five. तो अगर इसको मैं थोड़ा सॉल्व कर दूँ तो आपका ये हो जाएगा कि एक्स की वैल्यू आपकी हो जाएगी six times of y upon five, ठीक है। एंड देन अगर मैं, मैं ट्वेल्व ईयर्स बाद की बात करूँ तो ट्वेल्व ईयर्स बाद के बाद उनकी एजेस की जो रेशियो है वो आपकी है कितनी, सेवन इज टू सिक्स। तो अगर ट्वेल्व ईयर्स बाद में तो मीन्स एक्स में भी ट्वेल्व ऐड करना होगा हमें एंड वाई में भी ट्वेल्व ऐड करना होगा, ठीक है। इनकी रेशियो दी हुई है सेवन इज टू सिक्स, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ से इसको सॉल्व करूँ फर्दर तो आपका क्या हो जाएगा, ये six x plus twelve time six that is equals to seventy two. यहाँ से आपका हो जाएगा seven times of y plus में आपका हो जाएगा twelve times of seven eighty four. तो आपका कितना हो गया, ये सिक्स एक्स की अगर मैं वैल्यू लिखूँ तो ये हो जाएगी seven y plus eighty four minus seventy two that is equal to your twelve. तो आपका ये दूसरा एक्सप्रेशन आ गया। तो आप देख सकते हो हमें बेसिकली एक्स एंड वाई दो वेरिएबल्स एंड दो इक्वेशंस मिल चुके हैं। तो आप साइमल्टेनियसली दोनों को सॉल्व कर सकते हो और एक्स एंड वाई की इंडिविजुअली वैल्यू डिटरमिन कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं इसका एक्स की वैल्यू को पुट कर देता हूँ, वाई के फॉर्म में एक्स की वैल्यू रिप्रेजेंटेड है, यहाँ पे इसको मैं पुट कर दूंगा तो ये एक्सप्रेशन कंप्लीटली आपकी वाई में बन जाएगी। एंड देन मैं आराम से वाई की वैल्यू को रिड्यूस कर सकता हूँ। तो एक्स की वैल्यू मैं यहाँ पर डालूँ तो आ जाएगी six y upon five equals seven y plus twelve, ठीक है। इसको मैं फर्दर सॉल्व करूँ तो कितने हो जाएगा, थर्टी सिक्स वाई इक्वल्स आपकी हो जाएगी थर्टी फाइव वाई प्लस सिक्सटी। तो आपका यहाँ से वाई का जो वैल्यू निकल के आ रहा है ये आ रहा है सिक्सटी। तो वाई की वैल्यू आपकी सिक्सटी आ गई। तो वाई क्या है यहाँ पे, वाई हमारा शाहीन का एज है, ये शाहीन का एज हमारा वाई है, बट हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा है, रंगीता का प्रेजेंट एज पूछा है। तो रंगीता का प्रेजेंट एज हमारा एक्स है, तो बेसिकली हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है, तो मैं वाई की वैल्यू को यहाँ पुट कर देता हूँ। कितना आ जाएगा आपका एक्स का वैल्यू आ जाएगा सिक्स टाइम्स ऑफ वाई की वैल्यू सिक्सटी आ गई है, इसकी फाइव है, तो फाइव ट्वेल्व टाइम्स में सिक्सटी दे देगा आपको। ट्वेल्व टाइम्स ऑफ सिक्स कितना हो जाएगा आपका sixty, sixty six, seventy two, seventy two years आपका प्रेजेंट एज हो जाएगा। बेसिकली यहाँ पे सेवेंटी टू है, तो आपका सही ऑप्शन सी होना चाहिए। हाँ, आपका सही ऑप्शन सी होना चाहिए। तो आंसर देख लेते हैं। हाँ बिल्कुल आपका ऑप्शन सी है, तो ठीक है। तो आपको ऐसे क्वेश्चन में प्रैक्टिस करना है जहाँ पे आपको बेसिकली एज निकालना हो। ऐसे ही कुछ आपको आर्बिट्रेरी डेटा गिवन होंगे, अब यहाँ पे तो रेशियो गिवन है, कभी कुछ और एक मीन्स कुछ वर्ड्स के फॉर्म में कुछ और डेटा गिवन होंगे, उसको आपको मैथमेटिकल फॉर्म में पहले एक्सप्रेस करना है, अच्छे से एक्सप्रेशन बनाना है जितने भी आपके बन सकते हैं एक्सप्रेशन, उसके बाद साइमल्टेनियसली सॉल्व करना है उनको और आप अपने आंसर तक पहुँच सकते हो। और आपको ध्यान रखना है आपसे पूछ क्या रहा है, क्योंकि यहाँ पे ऑप्शन में सिक्सटी भी दिया था हमें, सिक्सटी हमारा, बट यहाँ पे वाई की वैल्यू है, मीन्स शाहीन का एज है, बट हमसे रंगीता का पूछा है तो हमें एक्स ही निकालना है। ठीक है, तो ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाँ, तो ये भी एक एप्टीट्यूड बेस्ड क्वेश्चन है। बेसिकली ये हमारा स्पीड रिलेटेड क्वेश्चन है, तो मैं थोड़ा रीड आउट करता हूँ क्वेश्चन को। यहाँ पे दो ट्रेन है ए एंड बी, उनकी लेंथ दी हुई है, इंडिविजुअल लेंथ दी हुई है, एंड बोला गया है कि वो अपोजिट डायरेक्शन में रन कर रहे हैं पैरेलल ट्रैक पे। ठीक है, तो मैं थोड़ा इसको रिप्रेजेंट कर देता हूँ डायग्रामेटिकली। ये आपकी ट्रेन ए हो गई, ठीक है, एंड आपकी इधर से मैं बना देता हूँ ट्रेन बी। तो बेसिकली ये इस डायरेक्शन में रन कर रही है और ये इस डायरेक्शन में रन कर रही है, दोनों पैरेलल ट्रैक पर रन कर रही है। तो अगर मैं बोलना चाहूँ तो ये आपके ईस्टवर्ड ईस्टवर्ड डायरेक्शन में रन कर रही है, ये आपकी वेस्टवर्ड डायरेक्शन में रन कर रही है। ठीक है, एंड देन आपका क्या दिया हुआ है, दोनों की इंडिविजुअल लेंथ दी, दी हुई है, आपकी ए की लेंथ हो गई, ये आपकी बी की लेंथ हो गई। ठीक है, at the speeds of 85 kilometre per hour and 65 kilometre per hour respectively. Means आपका जो ए का स्पीड है वो 85 किलोमीटर पर आवर है एंड बी का आपका जो ए स्पीड है वो 65 किलोमीटर पर आवर है। तो हमसे पूछा गया है कि कितने टाइम में वो एक दूसरे को क्रॉस कर लेंगे। तो अगर आपको ऐसा क्वेश्चन मिले कि कितने टाइम में एक दूसरे को क्रॉस कर लेंगे, तो बेसिकली हमें निकालना है कि जो मीन्स पहले में जो डाटा इसमें कलेक्ट करना है, ये करना है कि कितना डिस्टेंस कवर करना होगा दोनों ट्रेन को, किस स्पीड से दोनों एक दूसरे को क्रॉस करेंगे एंड देन आप टाइम तक पहुंच सकते हैं। तो पहले मैं बात करता हूँ स्पीड की। तो अगर मैं स्पीड की बात करूँ तो यहाँ पे सिंपल आप वेलोसिटी नहीं देख सकते क्योंकि दो ट्रेन अप्रोच कर रही है। तो आपने पढ़ा होगा मीन्स बेसिक मैथमेटिक्स में कि जब भी दो ट्रेन अपोजिट डायरेक्शन से अप्रोच कर रही होती है तो उनके बीच में रिलेटिव वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट लगता है। तो अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो रिलेटिव वेलोसिटी हो जाएगी आपकी, तो अगर मैं रिलेटिव वेलोसिटी ए की बात करूँ with respect to B will be equal to relative velocity of B with respect to A. Basically यहाँ पे हमें मैग्नीट्यूड का काम है, हमें डायरेक्शन का काम नहीं है। तो हम यहाँ पे जो दोनों वेलोसिटी है उनको इक्वल ले सकते हैं। वैसे तो वेलोसिटी डिफरेंट होगी क्योंकि दोनों का डायरेक्शन डिफरेंट है, बट मैग्नीट्यूड सेम होगा। तो यहाँ का मैग्नीट्यूड की बात करें तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, जब भी दो डायरेक्शन अपोजिट डायरेक्शन से, मतलब जो ट्रेन अपोजिट डायरेक्शन से आ रही होती हैं तो उनके जो रिलेटिव वेलोसिटी होते हैं वो इंडिविजुअल वेलोसिटी का सम हो जाते हैं, मीन्स एड ऑन हो जाते हैं। तो जो वेलोसिटी ऑफ ए रहा होगा उसका मैग्नीट्यूड वो ऐड कर लेगा वेलोसिटी ऑफ बी के मैग्नीट्यूड के साथ, एंड आपका जो आ जाएगा यहाँ पे रिलेटिव वेलोसिटी कितना आ जाएगा, 85 प्लस 65, तो बेसिकली कितना हो जाएगा ये 90 प्लस 60 दैट इज 150। आपको यूनिट का भी ध्यान रखना है, क्या यहाँ पे किलोमीटर पर आवर में दिया है आपका वेलोसिटी, बट आपका जो यहाँ पे लेंथ दिया ये मीटर में दिया है, तो ठीक है, ये हमें वेलोसिटी निकल गया, तो ठीक है। अब हम निकालते हैं हमें डिस्टेंस कितना कवर करना होगा, मीन्स ट्रेन कितना डिस्टेंस कवर करेगी। तो अगर मैं डिस्टेंस की बात करूँ तो जैसा कि आप यहाँ इस डायग्राम से देख सकते हैं कि अगर ए ट्रेन को बी ट्रेन को कम्प्लीटली क्रॉस करना है तो पहले उसको इतना डिस्टेंस, इतना डिस्टेंस मीन जो लेंथ ऑफ ए है उसको क्रॉस करना होगा, एंड देन जो फिर ए का लेंथ है उसको भी कम्प्लीटली इस ट्रेन को आगे निकलना होगा। मीन्स जो टोटल डिस्टेंस कवर करना होगा वो आपका इसके लेंथ प्लस इसके लेंथ के सम को करना होगा। मीन्स अगर ट्रेन यहाँ से अप्रोच कर रही है तो पहले इतना लेंथ को कवर करेगी, फिर जब ये यहाँ तक पहुँच जाएगी दोनों ट्रेन इक्वल दोनों आ जाएगी एकदम, उसके बाद फिर जैसे आगे बढ़ेगी तो फिर उसको अपना लेंथ कंप्लीटली क्रॉस कराना होगा, तभी टोटल डिस्टेंस कवर हो पाएगा। मीन टोटल में ये क्रॉस कर पाएंगे एक दूसरे को कम्प्लीटली। तो आपका अगर लेंथ का यहाँ पे मैं सम लिख दूँ तो ये आपके टोटल जो डिस्टेंस ट्रेवल कर रही होगी उसके इक्वल हो जाएगा। कितना यहाँ पे डाटा आपका 329 प्लस में 296, ठीक है। इसको अगर मैं ऐड कर लूँ 625, ठीक है।
ये सिक्स ट्वेंटी फाइव आ जाएगा आपका। ये आपका कितना मीटर में है, तो ठीक है, यहाँ पे मीन देख रहे हो आप यूनिट्स में डिफरेंस है, तो किसी एक को हमें कन्वर्ट करना होगा यूनिफॉर्म यूनिट में लाने के लिए, तो मैं इसी को कर लेता हूँ, क्योंकि हमें जो पूछा गया है टाइम सेकेंड में पूछा गया है। तो वन फिफ्टी को अगर मैं कन्वर्ट कर लूँ तो आपका वन फिफ्टी किलोमीटर है, तो थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देंगे मीटर के लिए, एंड then आपका वन आवर है तो उसको सिक्सटी टाइम्स सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर देंगे सेकेंड के लिए। तो आपका यहाँ से ये कैंसिल हो जाएगा, ये कैंसिल, ये आपका फाइव टाइम्स, ये थ्री टाइम्स, ये आपका फिफ्टी, दैट इज आपका कितना हो जाएगा टू फिफ्टी अपॉन में सिक्स, ये आपका मीटर पर सेकेंड। ठीक है, ये आपका मीटर पर सेकेंड, ये आपका आ गया कितना, ये आपका वेलोसिटी आ गया, मीन जो रिलेटिव वेलोसिटी है वो आ गया मीटर पर सेकेंड में। हमें कितना डिस्टेंस कवर कराना है सिक्स ट्वेंटी फाइव, तो अब कुछ नहीं, हमें टाइम निकालना है, तो जो अपना सिंपल जो फॉर्मूला है speed equals to distance upon time, ये लगा देंगे हमें। तो हमें क्या यहाँ पे डिस्टेंस गिवन है, स्पीड गिवन है, टाइम निकालना है, तो क्या हो जाएगा हमारा डिस्टेंस अपॉन, अगर मैं बात करूँ तो रिलेटिव वेलोसिटी बोल देता हूँ, रिलेटिव वेलोसिटी, तो आपका टाइम आ जाएगा यहाँ से, डिस्टेंस हमारा कितना है सिक्स ट्वेंटी फाइव, रिलेटिव वेलोसिटी हमारा टू फिफ्टी टाइम्स में सिक्स, तो इसको सॉल्व करना होगा। तो अगर मैं सॉल्व करूँ तो ये आपका टू टाइम्स में जाएगा, सॉरी ये थ्री टाइम्स में जाएगा, ये वन ट्वेंटी फाइव में चला जाएगा आपका, और ये आपका फाइव टाइम्स में चला जाएगा, तो आपका यहाँ से कहूँ तो फिफ्टीन आ रहा है। ठीक है, हाँ ये आपका फिफ्टीन सेकेंड आ रहा है। तो टोटल फिफ्टीन सेकेंड लगेंगे इन दोनों ट्रेन्स को, मतलब एक दूसरे को कम्प्लीटली क्रॉस करने में, मीन्स ए को बी क्रॉस करने में, बी को ए क्रॉस करने में। तो आपका आंसर ए होना चाहिए, तो ठीक है आंसर ए है। तो अच्छा क्वेश्चन था ये, बिल्कुल हमें इसमें ध्यान रखना है कि रिलेटिव वेलोसिटी क्या होगी। अगर ये यहाँ पे पैरेलली अपोजिट से अप्रोच ना करके पैरेलली सेम ट्रैक पे रन कर रहे होते, फिर हमें रिलेटिव वेलोसिटी, रिलेटिव वेलोसिटी के लिए जो इंडिविजुअल वेलोसिटी है उसके मैग्नीट्यूड का डिफरेंस लेना होता, मीन्स जो बड़ी वेलोसिटी है उसको कम वाले वेलोसिटी से सब्ट्रैक्ट करना होता है, एंड देन जो वैल्यू आती वो हमारी रिलेटिव वेलोसिटी होती। तो आपको ध्यान रखना है ऐसी चीज़ों के लिए। तो अब मैं अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ता हूँ। तो ठीक है, ये भी एक एप्टीट्यूड बेस्ड क्वेश्चन है। यहाँ पे हमें क्या दिया है, यहाँ पे एक रेडियस स्फीयर का दिया हुआ है नाइन सेंटीमीटर, एंड हमने इस स्फीयर को मेल्ट करा है एंड देन ड्रॉ करा है वायर में ऑफ रेडियस पॉइंट थ्री सेंटीमीटर। हमें लेंथ बतानी है वायर की, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे एक स्फीयर है, स्फीयर है, थ्री डायमेंशनल स्फीयर है, इसको हमने मीन्स मेल्ट करके एक वायर में कन्वर्ट कर दिया। तो आप जानते हैं वायर कुछ कुछ ऐसा होता है, मीन सिलेंड्रिकल फॉर्म का होता है वायर। अगर आप वायर आपने देखा होगा घर में तो सिलेंड्रिकल फॉर्म का होता है। तो बेसिकली यहाँ पे जो मेल्ट करा है हमने, यहाँ पे कुछ मतलब लॉस हुआ अगर वॉल्यूम का नहीं हुआ है, अगर वो मान के चले हम, तो जो टोटल वॉल्यूम होनी चाहिए इस स्फीयर की और जो टोटल वॉल्यूम वायर की होनी चाहिए वो इक्वल होनी चाहिए। तो यहाँ पे अगर हम वॉल्यूम, वॉल्यूम कंजर्वेशन का लगा दें फॉर्मूला, तो volume of sphere should be equals to volume of your wire, या फिर मैं सिलेंडर बोल देता हूँ, ज्योमेट्रिकल फॉर्म सिलेंड्रिकल है तो सिलेंडर बोल देता हूँ। तो स्फीयर की वॉल्यूम का अगर फॉर्मूला आपने पर रखा हो गया तो ये कितना होता है, four by three pi R cube. R आपका कितना नाइन है, नाइन सेंटीमीटर, तो नाइन का क्यूब। एंड आपका सिलेंडर का फॉर्मूला कितना होता है, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर का फॉर्मूला वो होता है पाई आर स्क्वायर एच। तो आर स्क्वायर यहाँ पे दिया हुआ है आपका radius point three centimetre into H. H तो हमें निकालना है, मीन्स जो लेंथ होगा वो एक हाइट के इक्वल नहीं होगा। ये जो आप की जो ये वायर की लेंथ होगी एक तरीके से ये तो सिलेंडर के हाइट के इक्वल ही होगी। तो यहाँ पे अगर आप एच के बदले जो लेंथ है वो लिख लो तो यहाँ पे एल आ जाएगा, एंड then इसको आप सॉल्व कर सकते हो। आपका ये पाई से पाई कैंसिल आउट हो जाएगा, देन आपका ये हो जाएगा फोर नाइन का cube three and then point three square times L. इसको फर्दर लिखो तो हो जाएगा आपका एल की वैल्यू हो जाएगी फोर नाइन का क्यूब थ्री टाइम्स पॉइंट थ्री का, ठीक है। इसको सॉल्व कर लेता हूँ कैलकुलेटर से, आपको भी एग्जाम में कैलकुलेटर मिलेगा तो आप इजीली सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, ये आपका आ रहा है one zero eight zero zero. जो हमारे डेटा गिवन है कितने सेंटीमीटर में गिवन है सारे, तो हमारा ये one zero eight zero zero centimetre आ रहा है, बट जो हमारे ऑप्शन दिए हैं ये मीटर में दिए हैं, तो अगर मैं कन्वर्ट कर लूँ तो कितना हो जाएगा। आप जानते हैं कि हंड्रेड सेंटीमीटर इक्वल्स वन मीटर होता है, तो आपका ये हंड्रेड से डिवाइड हो जाएगा और अल्टीमेटली आपका हंड्रेड एंड एट मीटर आ जाएगा। ठीक है, ये आपका हंड्रेड एंड एट मीटर आ जाएगा।
तो ठीक है, यहाँ पे हमने मैंने निकाला था हंड्रेड एट आ रहा था, कुछ यहाँ पे मिस हो गई, यहाँ पे एरर तो हट गई सारी है। हाँ तो ठीक है, आपका ये डी ऑप्शन आपका आंसर आ रहा है। तो ठीक है, ऐसे ही आप निकाल सकते हो। बेसिकली फॉर्मूला आपको ध्यान में रखना है, तो डिफरेंट ज्योमेट्रिकल फॉर्म्स हैं उसके बेसिस पे आप आंसर तक पहुँच सकते हो। तो आप प्रैक्टिस करना सिमिलर क्वेश्चन को। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो डी है इसका आंसर। ठीक है, ये भी आपका एक ज्योमेट्रिकल बेस्ड क्वेश्चन ही है। यहाँ पे हमें क्वाड्रिलेटरल लिया है, किसमें, सर्कल में इंस्क्राइब किया हमने क्वाड्रिलेटरल को, एंड देन जो डेटा गिवन है क्या, opposite angles of the quadrilateral are equal. ठीक है, पहले मैं बना लेता हूँ। ये मैंने एक सर्कल ले लिया, ये कोई एक ए बी सी डी, तो basically A B C D quadrilateral आपका जो सर्कल में इंस्क्राइब्ड है, and then opposite angles of the quadrilateral are equal. इसमें कहा गया कि ये जो एंगल्स हैं अपोजिट एंगल्स, ये आपस में इक्वल हैं। ठीक है, and length of its adjacent sides are six and eight centimetre. अगर हम इसको एट बोल दूँ तो ये सिक्स हो जाएगा, ये सेंटीमीटर में है। एंड देन आपसे पूछा है what is the area of the circle, area of the circle. तो अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे अपोजिट एंगल्स, आपने एक थ्योरम पढ़ा होगा मैथमेटिक्स में कि जो क्वाड्रिलेटरल होता है सर्कल के अंदर, उसकी जो अपोजिट एंगल्स की सम होती है वो वन एट्टी डिग्री होती है। मीन्स अगर मैं बात करूँ तो ए प्लस सी की सम वन एट्टी होनी चाहिए, बी प्लस डी की सम भी वन एट्टी होनी चाहिए। बट यहाँ पे दिया हुआ है कि ये दोनों आपस में इक्वल है, इसका मतलब क्या है, इंडिविजुअल जो एंगल होना चाहिए वो नाइन्टी डिग्री होना चाहिए। मीन्स आपका ये भी नाइन्टी डिग्री होना चाहिए, ये भी नाइन्टी होना चाहिए, ये भी नाइन्टी एंड ये भी नाइन्टी। और आप जानते हैं कि ऐसा ज्योमेट्रिकल फिगर जिसमें चारों मीन्स एंगल, अगर क्वाड्रिलेटरल की बात, क्वाड्रिलेटरल की बात करूँ, अगर चारों एंगल नाइन्टी डिग्री हो और दोनों साइड जो एडजेसेंट हो वो डिफरेंट हो, तो वो एक रेक्टेंगल फॉर्म करता है। तो बेसिकली आपका एक रेक्टेंगल फॉर्म कर रहा है, तो आपका ये दोनों जो अपोजिट साइड्स होंगे ये भी आपके इक्वल होंगे, ये भी आपका एट सेंटीमीटर होगा एंड ये आपका सिक्स सेंटीमीटर होगा। तो हमने ये बना लिया। अब हमें निकालना क्या है, एरिया निकालना है। तो एरिया का फॉर्मूला अगर मैं लिखूँ सर्कल का तो क्या होता है, पाई टाइम्स आर स्क्वायर. तो हमें उसके लिए पहले रेडियस निकालना होगा। तो बेसिकली हमें हाँ ये हमारा हम हमें ओ ए या ओ सी निकालना है, तो पहले हम लोग ए सी निकाल लेते हैं। अगर हम लोग ये 90 डिग्री है, ये 8 है एंड 6 है, तो हम पाइथागोरस थ्योरम का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ से हमारी जो ए सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, आ जाएगी 8 का स्क्वायर प्लस 6 का स्क्वायर, दैट इज आपका 64 प्लस में 36, दैट इज आपका 100। ये आपके इसके स्क्वायर की वैल्यू आएगी। हाँ बिल्कुल, तो आपकी ए सी की वैल्यू आ जाएगी कितनी, 10। पाइथागोरस थ्योरम ये कहता है ना कि आपका जो हाइपोटेनियस होता है वो बेस के हाइपोटेनियस का स्क्वायर बेस के स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर के स्क्वायर के सम के इक्वल होता है। तो यहाँ से आपने वैल्यू निकाल लिया ए सी का, तो रेडियस आपका कितना हो जाएगा, ये हाफ हो जाएगा इसका, मीन्स 5 ये 5 ये, बस अब हमें क्या एरिया निकालना है तो यहाँ पे पुट कर देंगे। आपका एरिया हो जाएगा कितना, पाई टाइम्स 5 का square, that is equal to आपका 25 पाई स्क्वायर, 25 पाई स्क्वायर सेंटीमीटर, हाँ सेंटीमीटर में है तो आपका ठीक है आंसर ये आपका हो जाएगा बी। तो आसान सा क्वेश्चन था, बट हमें बस ये ध्यान रखना है कि जो आपका अपोजिट एंगल्स होता है क्वाड्रिलेटरल का एक सर्कल में वो 180 डिग्री होता है, एंड जो रेक्टेंगल होता है उसका प्रॉपर्टी ये होती है कि चारों एंगल उसके 90 डिग्री होते हैं, एंड जो अपोजिट उसके जो मीन्स साइड्स होते हैं वो इक्वल होते हैं, एंड एडजेसेंट साइड्स उसके डिफरेंट होते हैं। बस ये ध्यान रखना था, ठीक है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाँ तो यहाँ हमारा आपका केमिस्ट्री क्वेश्चन आ गया है। तो बेसिकली यहाँ पे हमें क्या बताना है, number of electron present in HOMO of hydroxide ion. तो हाइड्रोक्साइड आयन के होमो में कितने इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है, तो इसके लिए मैं एम ओ टी का इस्तेमाल करूँगा ओ एच आयन के। तो इसमें आपका एक ऑर्बिटल आपका हाइड्रोजन का यूज हो रहा होगा, आपका क्या वन एस यूज हो रहा होगा हाइड्रोजन का, एंड आपका ऑक्सीजन का हो रहा होगा। अगर मैं वैलेंस सेल की बात करूं तो टू पी टू एस, ये आपका ऑक्सीजन का हो गया। अगर मैं इसका कॉन्फ़िगरेशन करूँ तो कितना होता है, one S two, two S two, two P four, but यहाँ पे हाइड्रोक्साइड है तो ऑक्सीजन पे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन होगा तो टू एस टू तो सही है। यहाँ पे 1 2 3 4 एंड आपका आ जाएगा 5, सही है। हाँ देन अब, अब मैं मोटी बनाने जाऊँ तो अब हाँ ये इसका एनर्जी नीचे क्यों है, क्योंकि आप जानते हो इलेक्ट्रोनेगेटिव है काफ़ी ऑक्सीजन, तो जो मीन्स जो ऑर्बिटल्स है उसको काफ़ी वो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज डोमिनेंटली लगेगा तो पुल अप, पुल अप कर लेगा अंदर की तरफ, तो इसके वजह से इसको इसकी एनर्जी है वो नीचे मतलब लो लेवल की हो जाएगी और हाइड्रोजन की एनर्जी के कंपैरिजन में कम होगी। अब ये तो आपका इंटरेक्ट कर नहीं पाएगा, सॉरी ये तो इंटरेक्ट कर नहीं पाएगा, तो आपका ये नॉन बॉन्डिंग की तरह आपका रह जाएगा, ये आपका रह गया सिंपल। एंड देन यहाँ पे आपका हाइड्रोजन का वन एस एंड इसका टू पी जेड, ये दोनों इंटरेक्ट करके आपका फॉर्म कर सकते हैं सिग्मा बॉन्ड।
ये आपका सिग्मा हो गया, ये सिग्मा स्टार हो गया, ठीक है। यहाँ इसका मीन्स इसका जो टू पी जेड हो गया, यानी इसका जो एस, ऐसे मैं बोल देता हूँ एस पी जेड टाइप का ये बन रहा होगा सिग्मा बॉन्ड। एंड आपका जो ये जो बाकी जो आपके ये इसके जो two P x and two P Y होंगे वो स्लाइटली वो इंटरेक्शन की वजह से हाई एनर्जी का चले जाएंगे, बट ये भी आपके नॉन बॉन्डिंग की तरह बिहेव करेंगे। तो आपका ये हो गया कितना, मैं इसको भी नॉन बॉन्डिंग बोल लेता हूँ। तो अब मैं यहाँ पे अगर मैं इलेक्ट्रॉन फिल करने जाऊँ तो one two three four five six, one two three four five six. अब मैं यहाँ पे क्या बोल रहा है, होमो बोल रहा है, तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा HOMO means highest occupied molecular orbital हमारा यही से है, एंड आपका ये लूमो है, कितने इसमें चार इलेक्ट्रॉन है, तो हमारा यहाँ से ऑप्शन सी हो जाएगा। अगर आपको होमो ना लिख के यहाँ पे ये भी लिखता है कि एफ एम ओ भी लिखता मीन्स फ्रंटियल मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, फिर भी आपको, आपको होमो का ही के हिसाब से ही आंसर, आंसर करना था, क्योंकि जो फ्रंटियल ऑर्बिटल होगा यहाँ पे होमो ही है जिसमें इलेक्ट्रॉन रिसाइड कर रहा है, तो आपको ये ध्यान रखना है। बेसिकली फ्रंटियल आपको होमो लूमो दोनों होते हैं, तो इलेक्ट्रॉन तो आपको होमो में ही होगा आखिरी वाला, तो उसके हिसाब से हमें आंसर करना था। तो आपका सही ऑप्शन यहाँ पे सी हो जाएगा। तो आपको ऐसे और भी एम ओ टी है उसको ध्यान रखना में रखना है कि कैसे हम उसको ड्रॉ करते हैं, उसके करस्पॉन्डिंगली फिर कैसे इलेक्ट्रॉन का डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं, एंड देन काउंट करना है जो भी आपको रिक्वायर्ड क्वेश्चन में है, ठीक है। हमें बताना है एरोमेटिक के बारे में, which one is aromatic molecule in the following. तो अगर मैं एरोमेटिक मॉलिक्यूल के कुछ कंडीशन की बात करूं तो पहला तो साइक्लिक होना चाहिए सिस्टम, एंड दूसरा जो एटम्स उसके हैं, मीन्स जो एटम साइकिल्स में जो पेरीफेरी पे प्रेजेंट है या फिर जो आपका कॉन्जुगेशन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं वो प्लेनर होना, प्लेन में होने चाहिए। एंड देन जो आपका ये कंप्लीट कॉन्जुगेशन होना चाहिए, कंप्लीट कॉन्जुगेशन होना चाहिए आपका। एंड फोर्थ आपका जो हकल्स जो एक्सप्रेशन है four n plus two pi electron, उसको फॉलो करना चाहिए। बेसिकली जितने इलेक्ट्रॉन डीलोकलाइज्ड हैं वो इस वाले जो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है इस पर फिट होने चाहिए। एन यहाँ पे आपका होल नंबर है, ठीक है। तो अब मैं देख लेता हूँ वन बाय वन। तो अगर मैं इसकी बात करूँ तो यहाँ पे अगर पाई इलेक्ट्रॉन्स या कॉन्जुगेशन में रहेंगे तो one two three four means आपका four into two eight pi electrons in conjugation. तो आपका अगर इस एक्सप्रेशन में पुट करो तो आपकी एन की वैल्यू होल नंबर में नहीं आ पाएगी। फोर एन प्लस टू अगर एट रखो तो कितनी, फोर एन इक्वल टू सिक्स हो जाएगी, तो ये आपका एरोमेटिक नहीं हो सकता, तो ये आपका कैंसिल हो गया। अब मैं इसकी बात करूँ तो one two three four five six seven. आप ये सेंट्रल बॉन्ड को अगर आप देखो तो हमें ये काउंट नहीं करना होता है। जब भी कोई डबल बॉन्ड चार रिंग से लगी होती है तो उस केस में हम लोग उस डबल बॉन्ड को काउंट नहीं करते एरोमेटिसिटी के लिए। अगर आप इसको समझना चाहो हाँ, तो बेसिकली जो हमारा इलेक्ट्रॉन का कॉन्जुगेशन हो रहा है ये आउटर पेरीफेरी में हो रहा है, जो पाई इलेक्ट्रॉन का कॉन्जुगेशन है। तो ये वाले जो आपके पाई ऑर्बिटल्स हैं, या मैं बोल सकता हूँ जो ये पी ऑर्बिटल्स हैं जो मीन्स पाई बॉन्ड फॉर्म कर रहे हैं, वो कॉन्जुगेशन में तो कुछ कंट्रीब्यूशन नहीं करेंगे, जो आपका कंप्लीट कॉन्जुगेशन साइक्लिक है, भले वो और क्रॉस कॉन्जुगेशन कर सकते हैं। तो इसीलिए जब भी एरोमेटिक स्टेबलाइजेशन गेन कराना होता है मॉलिक्यूल को, तो हम लोग ऐसे वाले पाई सिस्टम मीन्स ऐसे वाले पाई बॉन्ड को मीन्स कंसिडर नहीं करते हैं जो कि एरोमेटिसिटी को हिंडर कर रहा होता है किसी भी साइक्लिक सिस्टम के। तो इसको काउंट नहीं करना है, बस इसको काउंट करना है। तो इसको मैं अब काउंट कर लूँ तो one two three four five six seven means आपका सेवन इंटू टू दैट आपका फोर्टीन पाई इलेक्ट्रॉन। तो फोर्टीन पाई इलेक्ट्रॉन को अगर मैं इस एक्सप्रेशन में फिट करूँ तो बिल्कुल आपका four n equals to twelve n equals to three, तो आपका इसको फॉलो कर रहा है। आपका ये साइक्लिक भी है, आपका ये प्लेनर भी है, आप कंप्लीट कॉन्जुगेशन हो रहा है आपका पेरीफेरी पे, एंड देन इसको फॉलो कर रहा है, तो आपका ये हो गया एरोमेटिक। हमें बस ये पूछना मतलब बताना था, तो आपका सही ऑप्शन भी हो जाएगा। इसमें काउंट करूँ तो देख लो आप एट पाई इलेक्ट्रॉन हो रहा है, तो ये भी नहीं होगा। And then one two three four five six six हो रहा है, ये six into two twelve pi electron, तो ये भी फॉलो नहीं करेगा आपका। तो ठीक है, आपका सही ऑप्शन भी हो जाएगा। तो यस, बी सही ऑप्शन है। तो आपको ध्यान रखना है, बेसिकली ये पायरीन है, इसका अगर मैं नाम बताऊँ तो, तो आपको मतलब ध्यान रखना है कि ऐसा कोई डबल सिस्टम यहाँ पे अगर ये ना हो कि कोई एक सैचुरेटेड कार्बन होता फिर भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो कुछ रोल प्ले करेगा ही नहीं एरोमेटिसिटी में। जो काम करना है ये सब आउटर सर्कल वाले करेंगे, जो इसका पेरीफेरी पे है वो इलेक्ट्रॉन करेंगे, अंदर वाले से मतलब ही नहीं है हमें। तो ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे हमें बेसिकली पूछा गया है कि करेक्ट मैच क्या होगा। ब्रिजिंग मोड्स ऑफ कार्बोनाइल दिया हुआ है and correspondingly C O stretching frequency दी हुई है। तो ठीक है, हमारा एक क्या ये एम सी ओ बेसिकली ये म्यू वन सी ओ है। तो आपने कार्बोनिल का पढ़ा होगा, उसमें आपने करा होगा कि जब भी कार्बोनिल में मेटल मीन्स सी ओ में मेटल की ओर से बैक डोनेशन होती है तो उसकी स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी उतनी डिक्रीज होती है। मीन्स मेटल जितना अपना डी इलेक्ट्रॉन को कार्बोनिल के एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल में डोनेट करता है, कार्बोनिल का जो ट्रिपल बॉन्ड है उतना ज़्यादा डबल बॉन्ड की तरफ शिफ्ट करता है, मीन्स उसका जो स्ट्रेचिंग फ्रिक्वेंसी है वो कम होता है। तो बस हमें देखना है कि किस वाले केस में ज़्यादा डोनेशन हो रहा है मेटल के द्वारा, बैक डोनेशन, जितना ज़्यादा बैक डोनेशन होगा उतना हमारा स्ट्रेचिंग फ्रिक्वेंसी कम होगी। तो अगर म्यू वन सी ओ की बात करूँ तो इसमें बस एक एक मेटल से आपका कंबाइंड है, यहाँ से ये, ये बॉन्डिंग आपका, ये बैक बॉन्डिंग, तो ये आपका इसमें आपका स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी सबसे क्या होनी चाहिए, ज़्यादा होनी चाहिए, क्योंकि आपका इसमें बैक डोनेशन कम हो रहा है तो आपका जो ट्रिपल बॉन्ड करेक्टर है वो रिटेन रहेगा ज़्यादा, तो आपका ये स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगी तो आपकी सी हो जाएगी पहले वाले की, ये दोनों कैंसिल आउट हो गया। अब दूसरे वाले के देखते हैं म्यू टू सी ओ मीन्स, तो यहाँ पे आपका ये भी मेटल बैक डोनेट करेगा, ये भी मेटल बैक डोनेट करेगा कार्बोनाइल के एंटी बॉन्डिंग में। तो आपका यहाँ पे देख से देख सकते हो रिप्रेजेंटेशन भी मैंने करा है कि यहाँ पे डबल बॉन्ड ही लगभग आ जाएगा ये। तो आपका यहाँ पे इसके स्ट्रेचिंग फ्रिक्वेंसी आपकी सेकेंड वाली जो म्यू टू की होगी ये इतनी हो जाएगी। एंड then अगर म्यू थ्री की मैं बात करूँ तो यहाँ पे तीन मेटल बैक डोनेट करेंगे कार्बोनिल के एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल में, तो यहाँ पे और डिक्रीज कर जाएगी, तो आपकी ये हो जाएगी। तो टू की ए, टू की ए, थ्री की बी, ये भी कैंसिल। और मैं आपको सिंपल एक डाटा दे दूँ तो आप जब भी आपका म्यू वन सी ओ रहा है तो म्यू वन सी ओ में आपको ध्यान रखना है कि two thousand plus minus fifty होता है, ये फिफ्टी ये आपका सेंटीमीटर इनवर्स ये वैल्यू रहती है। एंड म्यू टू की बात करूँ तो ये आपकी रहती है means eighteen hundred plus minus fifty, and इसकी म्यू थ्री में आपकी रहती है seventeen hundred plus minus fifty. ये एक जनरल, जरूरी नहीं है कि इसको फॉलो करेगा ही, एक जनरल है कि हाँ इसके आसपास ही आपको देखने को मिलेंगे वैल्यूज़, तो आपको आप ये ध्यान में रख सकते हो। तो आपका सही ऑप्शन भी होना चाहिए, बिल्कुल सही आपका बी है। तो ऐसे ही आपको ध्यान में रखना है कि क्या मीन्स बैक डोनेशन क्या होता है, बैक डोनेशन से क्या इफेक्ट पड़ता है स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी पे, किस किस फैक्टर्स पे डिपेंड करता है एक्सटेंट ऑफ बैक डोनेशन, तो वो सब आपको ध्यान रखना है एंड सॉल्व करना है क्वेश्चन। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो बेसिकली यहाँ पे हमें क्या दिया है, log x by m and log p का प्लॉट दिया है, वो एक स्ट्रेट लाइन है, ठीक है। और स्ट्रेट लाइन में इंक्लाइंड है angle of 45 degree of the pressure of the Freundlich parameter. तो यहाँ पे पहले मैं फ्रेंडलिच जो आइसोथर्म आपने करा होगा उसमें एक्सप्रेशन हम लोग डील करते हैं कि जो हमारा एक्स बाई जो एम होता है, एक्स बाई एम का वैल्यू जो होता है ये आपका क्या होता है, एक्स बाई एम का वैल्यू होता है आपका K P to the power one by N. ये आपका एक मीन्स एक तरीके से उसने डिराइव तो नहीं किया था बट एक क्वालिटेटिवली एक्सप्रेशन उन्होंने दिया था, ये इस रिलेशनशिप को फॉलो करता है। यहाँ पे एक्स हमारा है amount of solute absorbed and हमारा एम है कि जो amount of solve means adsorbent हम लोग लेते हैं, ये कितना एब्जॉर्ब हो रहा है एब्जॉर्ब एंड कितना ये एब्जॉर्बेंट हम लोग कितने ले रहे हैं, दोनों ग्राम्स में रहता है। तो अगर मैं इसको लॉगरिथमिक फॉर्म में लिख दूँ तो कितना हो जाएगा, ये लॉग एक्स अपॉन एम, Then log k into P to the power one by N, तो आप जानते हैं लॉग एक्स इंटू वाई आपका log x plus log y हो जाता है, तो ये लॉग के प्लस आपका log p to the power one by N. आप ये भी पर जानते होंगे कि log x to the power m आपका हो जाता है एम लॉग्स एक्स, तो ये हो जाएगा one by N log P. तो हमारी ये आ गई एक्सप्रेशन है। तो इसमें हमें क्या कुछ डेटा गिवन है कि स्ट्रेट लाइन होता है, ठीक है। आपको यदि अगर मैं इसको प्लॉट करूं log of x upon m, यहाँ पे log of p, तो आप देख सकते हो कि एक स्ट्रेट लाइन फॉलो करेगा कर्व, इसका स्लोप आपका वन बाई एन होगा, ये आपका स्लोप होगा, एंड आपका जो ये इंटरसेप्ट है ये कितना आ रहा है, ये लॉग के आ रहा है। तो हमें दिया हुआ है कि जो ये स्ट्रेट लाइन है वो फिफ्टी फोर्टी फाइव डिग्री एंगल बना रहा है, तो हमारा स्लोप कितना हो जाएगा, स्लोप जानते हैं आप टेन थीटा होता है, तो tan forty five that is one, तो आपका वन बाई एन का वैल्यू वन हो जाएगा, एंड देन आपका एन का वैल्यू वन हो जाएगा करस्पॉन्डिंगली। तो ठीक है, हमें वन बाई एन से मतलब है। एंड देन लॉग के, तो हमें के दे रखा है यहाँ पे कितना टेन, ठीक है, हाँ प्रेशर पॉइंट फाइव। तो अगर मैं इसको पुट कर दूँ इन वैल्यूज़ को, तो मैं इसे यहीं पे कर देता हूँ थोड़ा इसको, तो लॉग एक्स अपॉन एम ये आपका हो जाएगा log ten plus one by N मैंने अभी निकाला कि वो आपका वन के इक्वल आ रहा है, देन लॉग पी प्रेशर आपका पॉइंट फाइव एटमॉस्फेयर दे रखा है, तो यहाँ से आपका वैल्यू कितना आ जाएगा log ten plus log point five, तो लॉग ए प्लस लॉग भी आप जानते हैं लॉग ए भी होता है, अभी मैंने वहाँ पे स्प्लिट करा था, तो आपका हो जाएगा लॉग टेन टाइम्स पॉइंट फाइव, तो हो जाएगा लॉग फाइव। यहाँ पे आपका लॉग फाइव का वैल्यू दे रखा है zero point six nine nine. और हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है amount of solute absorbed, amount of solute adsorbed per gram of absorb, यहाँ पे एब्जॉर्बेंट होगा पर ग्राम ऑफ एब्जॉर्बेंट। तो यहाँ पे हमें एक्स बाई एम का वैल्यू निकालना है। तो अगर मैं लॉग को लॉग से वापस आना चाहूँ तो बेसिकली बेस टेन होता है, तो आपका एन हो जाएगा जो required answer ten raise to the power point six nine nine. तो अगर मैं इसको सॉल्व कर लूँ, हाँ ये आपका एग्जैक्ट फाइव आ रहा है। तो बेसिकली ये बेसिकली यहाँ पे आपका रेशियो है तो यूनिट तो होना नहीं चाहिए। Calculate the amount of solute absorb per gram, ठीक है, हाँ पर ग्राम बोल रहा है तो ठीक है, आप बोल सकते हैं फाइव ग्राम आपका एड्जॉर्ब हो रहा है पर ग्राम ऑफ और एड्जॉर्बेंट, तो आपका यहाँ से आंसर फाइव हो जाएगा। ठीक है, ठीक है, आपको बस ध्यान रखना था एक्सप्रेशन क्या होता है फ्रेंडलिच आइसोथर्म का। उसके बाद जो कुछ लॉग लॉग के आपको इसमें ध्यान रखने थे आइडेंटिटी या प्रॉपर्टी एंड जो डेटा है उसको पुट करना था एंड आपको सॉल्व करना था। तो ठीक है, यहाँ पे हमें क्या बोल रहा है कि हाइड्रोजन गैस हमने एक लिया है, उसका हमें रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी निकालना है और for hydrogen gas calculate the root mean square velocity. तो इसका तो आप डायरेक्ट फार्मूला यूज करते हो, कर सकते हो, आपने पर रखा होगा कि उस गैसियस स्टेट में कि जो रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी होती है वो root over two R T, तो root over two R T root over three R T upon M हो रखा है। ये आपका जो मोस्ट प्रोबेबल होता है वो आपका two R T upon M होता है। ठीक है, हाँ root over three R T upon M रहता है आपका फार्मूला। तो यहाँ पे अगर मैं पुट करूँ तो थ्री आर की वैल्यू आप जानते हो eight point three one four, temperature आपको दे रखा होगा जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, तो आपको इसको केल्विन में कर देना है convert two seventy three. And then आपका मोलर मास हाइड्रोजन गैस आप जानते हो एच टू होता है, तो इसका टू ग्राम पर मोल हो जाएगा। बट हमें यहाँ पे अगर आप देखो तो हमारा ये आर जूल पर केल्विन पर मोल में होगा, जूल पर केल्विन पर मोल एंड आपका ये केल्विन में है, तो सारे आपके एसआई यूनिट में है, तो हमें इसको भी एसआई में रखना पड़ेगा। मीन्स जो हमारा टू ग्राम पर मोल आ रहा था उसको हमें थाउजेंड से डिवाइड करके किलोग्राम पर मोल में रखना पड़ेगा। तो आपका बेसिकली आपका ये मैथमेटिकल एक्सप्रेशन आएगा, इसको आप सॉल्व कर लो। तो one eight four five something हमें आ रहा है, तो हमें उस मतलब नहीं है, तो इसको हम अगर यहाँ पे वन फाइव आ रहा है तो अगर मैं इसको करूँ डेसिमल को आगे ले जाऊँ तो one point eight four five into आपका ten raise to the power three आ जाएगा। ठीक है, हाँ ये आपका हो जाएगा कितने मीटर पर सेकेंड में। तो मैं देखूँ तो वन पॉइंट एट फोर टेन की पावर थ्री, हाँ आपका ही होना चाहिए सही। तो सही ऑप्शन आपका ए होना चाहिए, तो बिल्कुल आपका ए सही ऑप्शन है। तो ऐसे ही आपको बस फॉर्मूला ध्यान रखना है। यहाँ पे मैं गलत कर रहा था, यहाँ पे three R T upon M होगा आपका। अगर मोस्ट प्रोबेबल बोलता तो वो two R T upon M होता रूट में, और अगर आपका एवरेज बोलता तो वो eight R T upon pi M होता रूट में। तो आपको इन तीनों को ध्यान में रखना है, इन तीनों काफ़ी इंपॉर्टेंट वेलोसिटी है तीनों में। मीन्स कभी पूछता है ग्राफ पूछ लेता है, या फिर आपका पूछ लेता है ज़्यादा बड़ा वैल्यू कौन होगा, या कभी सिंपल ऐसे डेटा दे के आपको बोलेगा वैल्यू निकालो, तो आपको ध्यान रखना है क्वेश्चन के लिए। तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो ये हमारा एक ऑर्गेनिक का क्वेश्चन है। तो इसमें हमारा क्या मेजर प्रोडक्ट बताना है हमें, A and B in the following reaction sequence. तो हमारा यहाँ पे आप देख सकते हो एक alpha beta unsaturated carbonyl compound है, इसका बेसिकली हीटअप कर रहे हैं तो आप डायमर फॉर्म कर रहा है। तो इसको मैं यहाँ लिख लेता हूँ, हम्म, ठीक है। हम्म, तो आप देख सकते हो कि ये बेसिकली एक four plus two cycloaddition reaction हो जाएगा। हीट के प्रेजेंस में ये रिएक्शन फिजिबल होता है, तो हीट के प्रेजेंस में आपका four plus two cycloaddition reaction हो जाएगा। ये आपका डाइन की तरह काम करेगा, ये आपका डाइन की तरह काम करेगा, ये आपका डाइनोफाइल की तरह काम करेगा। तो यहाँ से आपका हम्म, आपका ये प्रोडक्ट बन के आ रहा है। सिंपल इसमें कुछ हमें स्टीरियो तो पूछा नहीं है, नहीं सिंपल बस हमें डायमर बोल रहा है, तो डायमराइज कराना है, मीन्स एक तरीके से साइक्लोएडिशन रिएक्शन कराना है। तो ये दो मॉलिक्यूल सेम यूज हो रहा है इसलिए इसने डायमर लिखा है। यहाँ पे हमारे यहाँ पे जो डाइन और डाइनोफाइल है वो सेम ही हो रहा है, तो इसीलिए इसने लिखा है। तो आपका ये प्रोडक्ट बन रहा है क्या, ए बन रहा है ये। तो ए आपका ऐसा कहाँ है, हाँ ये तो नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, ये दोनों हो सकता है, ठीक है। अब फर्दर हमने इसको ट्रीट कराया कि N A B H four plus M E O S से, इसको मैं N A B H four plus M E O S से अगर ट्रीट करा दूँ तो आपका जानते हो आप ये कि एक रिड्यूसिंग एजेंट है आपका sodium borohydride in presence of methanol. तो यहाँ पे आपका जो ये कार्बोनाइल है, कार्बोनाइल को वो अल्कोहल में रिड्यूस कर देगा, ठीक है। एंड then आपका दिया है टोसाइल हाइड्रोक्साइड, तरीके का ये आपका प्रोटॉन डोनर सोर्स है, तो ये मीन्स प्रोटॉन डोनेट करेगा एक तरीके से। अगर मैं डायरेक्टली यहाँ एच प्लस लिख दूँ, ये मीन्स क्या कहते हैं डिसोसिएटेड फॉर्म में रहता है, तो एच प्लस ये इजीली अवेलेबल करा देता है। तो आपका जो ये सिस्टम है ये आपका प्रोटॉन एक्सेप्ट कर सकता है यहाँ से।
ठीक है, प्रोटॉन एक्सेप्ट कर सकता है एंड देन आपका ऑक्सोनियम आयन का फॉर्मेशन कर सकता है। अब जानते हैं कि ऑक्सोनियम आयन तो स्टेबल स्पीसीज है नहीं, तो जो यहाँ पे जो इसके जो नियर बाय में ये जो हाइड्रोक्साइड, ये जो आपका अभी आपने ये रिड्यूस करके बनाया है, ये इस पर अटैक कर सकता है, ये इस पर अटैक कर देगा एंड देन आपका जो प्रोडक्ट बन के आएगा, इसको मैं ऊपर लिख लेता हूँ, हम्म, ठीक है। तो आप जैसा देख सकते हो इस वाला का स्ट्रक्चर सिमिलर ऐसा है, तो आपका ये बी सही ऑप्शन हो जाएगा। तो आपका यहाँ पे कुछ नहीं, पहले आपको वही साइक्लोएडिशन रिएक्शन करवाना था हीट के प्रेजेंस में four plus two, and then आपका जो ये रिडक्शन करवाना था इस सोडियम बोरोहाइड्राइड के प्रेजेंस में, एंड देन प्रोटोनेशन होगा आपका हाइड्रोजन सोर्स के प्रेजेंस में, एंड देन इंट्रामोलिकुलर एक रिएक्शन हो जाएगा। यहाँ पे ऑक्सोनियम आयन स्टेबल स्पीसीज है नहीं, तो इंट्रामोलिकुलरली आपका जो हाइड्रोक्साइड है ये न्यूक्लियोफिलिक स्पीसीज है, मीन्स इसके पास अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन पेयर है, ये इसके आपके जो मीन्स इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर है जो यहाँ पे अटैक करके आपका एक स्टेबल मॉलिक्यूल का फॉर्म कर लेगा। तो आपको ऐसे रिएक्शन करने हैं बिल्कुल जिस पे आपके दो या तीन कॉन्सेप्ट कंबाइन हो रहे होते हैं, तो आपका सही आंसर भी है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये भी आप ऑर्गेनिक रिएक्शन है आपका बेसिकली। यहाँ पे हमें प्रोडक्ट दे रखा है, प्रोडक्ट से हमें बताना है कि क्या रिएक्टेंट हमने लिया होगा जिससे हमें ये प्रोडक्ट मिल रहा है। तो उसका आपको वन बाय वन आप जा सकते हो जो भी आपके ऑप्शन गिवन है। अगर मैं इसकी बात करूँ तो इसको मैं अगर बेस से ट्रीट कर देता हूँ, कोई भी एक आर्बिट्रेरी बेस में बी निगेटिव ले लेता हूँ तो ठीक है। तो ये क्या करेगा, पहले बेस, तो बेस का काम है प्रोटॉन को एब्स्ट्रैक्ट करना, जो भी आपका सबसे मीन्स एसिडिक प्रोटॉन होगा उसको ये एब्स्ट्रैक्ट करके मीन्स कार्बन का फॉर्म करेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि दो पॉसिबल मीन्स एक तो तीन पॉसिबिलिटी थी, एक तो यहाँ से भी ले सकता था, यहाँ से भी ले सकता था, यहाँ से भी ले सकता था। बट आपको देखना है कि कहाँ से आपका स्टेबल बन रहा है, मीन्स जो आपका कार्बन बनेगा उसको स्टेबिलिटी कहाँ से प्रोवाइड होगी। तो इस वाले केस में अगर मैं बनाऊँ तो, तो यहाँ पे आपका इनोलेट आयन फॉर्म हो सकता है, ठीक है, आपका इनोलेट तो यहाँ भी बनेगा, यहाँ पे भी बन सकता है इनोलेट, और इनोलेट यहाँ भी बन सकता है, बट आपका सबसे ज़्यादा स्टेबल यहीं पे बनेगा, मीन थर्मोडायनेमिकली मोर स्टेबल जो इनोलेट है यहाँ पे बन रहा है, क्योंकि इस वाले केस में आपको जो हाइपर कॉन्जुगेटिव स्ट्रक्चर बनेंगे वो ज़्यादा बनेंगे। और जो हमारा बेस यहाँ पे वैसे गिवन तो नहीं है कि हमारा बेस क्या है, बट हमें नॉर्मल बेस लेके चलना है। यहीं पे अगर हम लोग एल डी ए लेते, लिथियम डाई आइसोप्रोपाइल एमाइड लेते, एल डी ए लेते तो वो आपका मीन्स काइनेटिकली बनाता है, वो थर्मोडायनेमिकली इनोलेट नहीं बनाता है। बट ऐसे इन जनरल अगर आप कुछ हाइड्रोक्साइड ले लो या फिर कोई और भी अल्कोक्साइड बेस ले लो, इथॉक्साइड ले लो, तो वो आपका kinetic, kinetically favoured, thermodynamically favoured बनाता है आपका इनोलेट। तो यहाँ पे आपका ये इनोलेट बन जाएगा एंड देन आपका ये रिएक्शन आपको कराना है। तो प्लस में आपका ये, ठीक है, अब ये आपका यहाँ से कम बैक करेगा एंड देन ये अटैक करेगा, वन टू थ्री फोर। तो मैंने डायरेक्टली लिख दिया। पहले यहाँ पे फिर से अल्कोक्साइड मीन्स इनोलेट टाइप बनेगा, बट वापस से ये आपका मीन्स प्रोटॉन के प्रेजेंस में ये आपका एक कन्वर्ट हो जाएगा कार्बोनिल में, तो आपका ये बन के आया है। एंड देन अब आपको यहाँ तक पहुँचना है, तो आपको साइक्लाइजेशन कराना है। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे आपको कार्बोनाइल, दो कार्बोनाइल है, बेस भी गिवन है, तो आपका यहाँ पे एल्डोल रिएक्शन होने की पॉसिबिलिटी है। अब एल्डोल रिएक्शन में हम देखते हैं कि इनोलेट बन रहा, मीन्स सबसे पहले हम देखते हैं कि रिंग कहाँ से मोर स्टेबल बन रहा है, अगर साइक्लाइजेशन हमें कराना होता है तो। तो रिंग अगर हम देखें तो यहाँ से अगर हम काउंट करें one two three four five six, तो सिक्स मेंबर रिंग बन रहा है, तो सिक्स मेंबर प्रेफरेबली बन जाएगा। अगर मैं यहाँ से काउंट करता तो one two three, one two three four member बनता, और मैं यहाँ से काउंट करता one two three four five six तो बनता, बट आपका ये ब्रिज हेड पे आ जाता, तो ब्रिज हेड वाले कॉम्प्लेक्स स्टेबल होते नहीं हैं। तो जहाँ पे आपका स्टेबल कॉम्प्लेक्स बन रहा हो साइक्लाइजेशन के बाद वो प्रेफरेबल होता है। तो अगर मैं यहाँ से करा दूँ तो फिर से इनोलेट बनाना होगा मुझे, ठीक है, मैं इधर आ जाता हूँ थोड़ा, ठीक है, one two three four five six, यहाँ से कम बैक करेगा, यहाँ से अटैक करेगा, आपका ये ओपन अप कर देगा।
आपका मिथाइल हो गया, one two three two three, double bond हो गया। यहाँ पे आपका प्रोटोनेशन के बाद ये ओ एच हो जाएगा, ठीक है, हाँ ये ओ एच हो जाएगा यहाँ पे। और आपका बेस फर्दर प्रेजेंट है तो यहाँ पे फर्दर आपका ई वन सी भी रिएक्शन हो सकता है एंड आपका वाटर मॉलिक्यूल यहाँ से लिबरेट कर सकता है, यहाँ पे एच टू ओ निकल जाएगा और आपका यहाँ पे डबल बॉन्ड आ जाएगा, ठीक है। हाँ हमारा ये स्ट्रक्चर फाइनल प्रोडक्ट हमारा ये बनना है। तो ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमें हमने पहले कराया है क्या, पहले इनोलेट बनाया, देन उसका यहाँ पे माइकल एडिशन कराया। इसको हम लोग माइकल एडिशन रिएक्शन बोलते हैं। माइकल एडिशन मीन्स जो आपका ये जो इनोलेट या फिर आप बोल सकते हो न्यूक्लियोफाइल है, ये अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड कॉम्प्लेक्स पे अटैक कर रहा है। एंड देन हमने फर्दर कराया aldol in presence of base. तो इसको अगर हम एक नाम भी दिया गया है ऑर्गेनिक में, रॉबिन्सन एनुलेशन। तो बेसिकली इसमें होता है कि हमारा मीन्स माइकल एडिशन प्लस आपका aldol condensation, Michael addition followed by aldol condensation, तो ये आपका रॉबिन्सन एनुलेशन होता है। बेसिकली एक साइक्लिक सिस्टम बनाने का एक इन्होंने रिएक्शन प्रपोज करा था, मैकेनिज्म प्रपोज करा था, तो उसी के नाम पे हमने ये मतलब मेथड सिंथेसाइज करा जिससे हम लोग साइक्लिक मॉलिक्यूल प्रिपेयर कर सकते हैं। तो आपका पहला वाला ऑप्शन ऐसे ही हो गया, आपको फर्दर जाने की जरूरत ही नहीं है। तो ऐसे आप क्वेश्चन आपको और सॉल्व करने हैं, नेम रिएक्शन बेस्ड या फिर कार्बोनिल के और भी जो रिएक्शन हैं उसके बेस्ड आपको अलग अलग कार्बोनिल के साथ आपका यहाँ पे तो था अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड आपका कीटोन था, और भी आप ले सकते हो एस्टर ले सकते हो, एनहाइड्राइड ले सकते हो, आप एसिड ले सकते हो, तो आपको बाकी क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, ठीक है। आप अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे हमारा तरीके का स्पेक्ट्रोस्कोपी बेस्ड क्वेश्चन है। तो स्पेक्ट्रल डेटा दिया है हमें यहाँ पे, आई आर की वैल्यू दी हुई है कितनी, one six eight five centimetre inverse. ये आपका कार्बोनाइल का स्ट्रेचिंग फ्रिक्वेंसी है सी ओ वन सिक्स एट फाइव। जानते हैं कि ये जो वन सिक्स एट फाइव है ये आपका अगर कार्बोनाइल की मैं पेरेंट पिक की बात करूँ जो होता है एसीटोन का, तो सेवनटीन फिफ्टीन होता है, बट अगर कॉन्जुगेशन आ जाता है तो वो फिर आपका लोअर वैल्यू की तरफ शिफ्ट कर जाता है। तो इसका मतलब जो हमारा कार्बोनाइल है वो किसी के साथ कॉन्जुगेशन में है, तो ये कार्बोनाइल आपका कॉन्जुगेशन में है, बेंजीन रिंग के साथ ये भी है, ये आपका नहीं है, ये भी है आपका, तो ये तो नहीं हो सकता। अब आगे के डाटा की तरफ चलते हैं। हमारा यहाँ पे वन एच एन का डेटा दिया है, सेवन पॉइंट एट फोर दिया है डबलेट, एंड जे वैल्यू आपकी दी हुई है एट हर्ज विथ मीन्स तो दो हाइड्रोजन के लिए पीक आ रही है आपकी सेवन पॉइंट एट फोर पे, एंड सेवन पॉइंट सिक्स जीरो पे आपकी फिर से दो हाइड्रोजन के लिए आ रही है एट हर्ज जे वैल्यू के साथ एक और पीक।
ये रिपीटेशन हटाओ इसको। हाँ तो आप क्या कहते हैं, ठीक है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो आपका टोटल चार हाइड्रोजन आपका मीन्स एरोमेटिक रेंज में seven point six zero and आपका सेवन पॉइंट एट फोर। मैंने आपको बताया था अपने पिछले सेशन में कि एरोमेटिक रेंज जो होता है आपका सिक्स पॉइंट फाइव से लेकर समथिंग अराउंड एट तक जाता है। तो आपको ध्यान रखना है कि एरोमेटिक वाले जो प्रोटॉन होते हैं इस रेंज में लाई करते हैं। तो हमारा यहाँ पे चार प्रोटॉन है एरोमेटिक रीजन में और वहाँ पे चार के करस्पॉन्डिंग मिला भी है हमें दो सिग्नल। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हो जो जे वैल्यू एट हर्ज है, और आपको पता होगा कि जो ऑर्थो कपलिंग होती है सबसे ज़्यादा डोमिनेंट होती है, और जो इस जे वैल्यू एट हर्ज के अराउंड ऑर्थो कपलिंग में ही मिलते हैं, मतलब ऑर्थो कपल कर रहा है। तो इसका मतलब जो दो हाइड्रोजन है वो ऑर्थो वाले कपल कर रहे हैं। तो अगर मैं देखूँ तो इस हिसाब से आपका ये वाला कैंसिल आउट हो गया, क्योंकि यहाँ पे अगर मैं हाइड्रोजन की बात करूँ H A and H B, तो ये हाइड्रोजन का जो मीन्स जो जब ये स्प्लिट करेगा तो इसके कपलिंग की वजह से फर्दर इसमें आते हैं हो सकती है आपकी स्प्लिटिंग हो सकती है। मीन जब ये रेजोनेंस शो कर रहा होगा, जब ये ट्रांजिशन कर रहा होगा तो इसका इफेक्ट ये लगा सकता है, क्योंकि ये इसके ऑर्थो पे मतलब विसिनिटी में प्रेजेंट है। तो इसीलिए आपका ये वाले सेम इधर भी आपका हो जाएगा। अगर मैं इसको एच ए बोल दूँ, इसको एच बी बोल दूँ, तो आपका ये दोनों आप, आपका सेम नेचर का हो गया केमिकल एनवायरनमेंट, ये दोनों आपका सेम नेचर का हो गया। एंड then आपका ये दोनों सेम नेचर का नहीं है तो ये आपका स्प्लिटिंग कराएगा विद जे वैल्यू जो आपका गिवन है। तो आपका मीन्स ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये दोनों आपके नहीं हो सकते हैं, कैंसिल आउट हो गया। अब ठीक है, अब फर्दर देखते हैं और क्या डाटा गिवन है हमारे पास। हमें दिया है कि six three point six five पे हमें एक ट्रिपलेट मिल रही है, ट्रिपलेट विथ सेवन हर्ज आपका J value and two hydrogen के लिए मिल रहा है। तो थ्री पॉइंट सिक्स फाइव, तो बाकी अगर मैं हाइड्रोजन देखूँ रिमेनिंग तो आपका इतना इधर रह गया है, ये रह गया है। तो थ्री पॉइंट सिक्स फाइव मतलब है कि इलेक्ट्रोनेगेटिव सब्स्टिट्यूएंट जरूर जुड़ा हुआ होगा। कल भी बत, मतलब आखिरी सेशन, सेशन में मैंने बताया था कि जब भी कोई इलेक्ट्रोनेगेटिव सब्स्टिट्यूएंट जुड़ा रहता है तो आपका जो वैल्यू होता है वो थ्री पॉइंट फाइव से लेके फोर के अराउंड तक चला जाता है। तो आपका इसका मतलब ज़रूर यहाँ पे इस प्रोटॉन की बात कर रहे हैं, आपके इस प्रोटॉन की बात कर रहे हैं। यहाँ पे हमें मिल भी रहा है ट्रिपलेट, दो प्रोटॉन है तो दो प्रोटॉन इन दो से कपल करेंगे। यहाँ पे एन प्लस वन रूल लगा लोगे आप, या two N I plus one more precisely बोलूँ तो, तो आपका यहाँ पे ये ट्रिपलेट शो कर देगा। तो सही है, ये आपका डाटा मिल गया। एंड then आपका फर्दर क्या दे रखा है, टू पॉइंट टू फाइव पे एक पेंटेट मिल रहा है हमें, पेंटेट। तो अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो यहाँ पे दो हाइड्रोजन की बात करूँ तो ये दोनों इन चार हाइड्रोजन से कपल कर सकते हैं, दो आपके यहाँ पे हो गए, दो यहाँ पे हो गए, तो इन चार से कपल करके पेंटेट दे सकते हैं। तो आपको ये डेटा भी मिल गया। एंड then आपका फर्दर दे रखा है क्या कि थ्री पॉइंट सिक्स फाइव पे दे दिया, टू पॉइंट टू फाइव पे दे दिया, ठीक है, इतने दे रखे इतने डाटा। बाकी थर्टीन सी एन एम आर का इतने डाटा दे रखा है।
मैं मिटा दूँ, ठीक है। थर्टीन सी एन एम आर में इतने दे रखा है कि one two three four five six seven peaks मिल रहा है हमें, तो ऐसे में इसकी कोई नीड है नहीं कि दोनों की लगभग बेसिक स्ट्रक्चर सेम ही है। अब हमें दिया दे रखा है यहाँ पे ये आपका वन इस टू वन में आपका ये आ रही है पीक, एंड देन आपका ये आ रहा है कितना वन इस टू वन में, ये भी आपका वन एट्टी थ्री पे आ रहा है, वन नाइन्टी एट पे आ रहा है। एंड आपको बताना है कि अब इसमें से क्या सही होगा। एम बाई जेड आपका टू हंड्रेड दे रखा है, तो दोनों का मॉलिक्यूलर फार्मूला तो ऑलमोस्ट आपका सेम ही है। अब यहाँ पे आपका दोनों पॉसिबिलिटी, ये भी आपको हो सकता है बट ये भी हो सकता है। तो अगर मैं देखूँ तो आपका ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव आपका यहाँ पे क्लोरीन सब्स्टिट्यूएंट है, तो ये आपका थ्री पॉइंट कितना थ्री पॉइंट नाइन सिक्स फाइव तक ये गया हुआ है। तो मीन्स आपका यहाँ पे जो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव ये है तो ये ज़्यादा डिसिल्ट करेगा, तो इस हिसाब से आपका ये वाला होना चाहिए। आप मास से भी चेक कर सकते हो, मास के हिसाब से आप निकाल सकते हो, बट वो ज़्यादा लेंथी हो जाएगा। यहाँ पे आप इससे भी लगा सकते हो कि ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो ये ज़्यादा डिसिल्ट करेगा, तो आपका ये वाला होना चाहिए, आपका ये वाला उस हिसाब से नहीं हो सकता। देन आपका ए ऑप्शन सही होना चाहिए एंड ठीक है, आपका सही ऑप्शन आपका ए है। तो फिर ठीक है, आप ऐसे और भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। सिमिलरली आपको बेसिकली ध्यान में रखना है कि हमारे केमिकल शिफ्ट की वैल्यू क्या होगी अलग अलग प्रोटॉन्स के लिए, एंड मीन्स कैसे हमें उसको अप्लाई करना है, जे वैल्यू का क्या कॉन्सेप्ट रहता है, क्या उसका रोल रहता है। जैसे यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो जे वैल्यू हमने बता दिया कि ऑर्थो पे प्रोटॉन जो प्रेजेंट है वो कपल कर रहे हैं। यहाँ पे अगर देखता तो ऑर्थो पे इसका प्रोटॉन ही नहीं था, ये आपका मेटा पे था, पैरा पे था, तो इस हिसाब से फिर जे वैल्यू डिफरेंट होनी चाहिए थी, बट नहीं, वो नहीं है, तो इसीलिए एलिमिनेट कर दिया हमने इसको। तो ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो बेसिकली हमें यहाँ पे पूछा गया है कि eigen values corresponding to the Hermitian operator is this and eigen function corresponding to Hermitian operator are this. तो अपने हर्मिशियन ऑपरेटर पढ़ा हुआ क्वांटम मैकेनिक्स में, तो बेसिकली एक होता है यहाँ पे एक्सप्रेशन होता है जो हर्मिशियन ऑपरेटर फॉलो करते हैं। आपका ये होता है कि अगर मैं बोलूँ तो अगर कोई भी हर्मिशियन ऑपरेटर है तो वो इस वाले एक्सप्रेशन को फॉलो करता है। ये आपका आपने क्वांटम में इसको कर रखा होगा, ये इसका एक डेफिनेशन है बेसिकली। अगर हर्मिशियन है तो ये आपको फॉलो करना पड़ेगा। अब यहाँ पे बेसिकली बोल रहा है कि अगर मैं आइगन वैल्यू की बात करूँ हर्मिशियन ऑपरेटर की तो उसके वैल्यू क्या होगी और आइगन फंक्शंस कैसे होंगे उसके। तो मैं एक आर्बिट्रेरी को भी मान लेता हूँ यहाँ पे, जैसे साई एंड फाई दो फंक्शन मान लेता हूँ। तो अगर ए ऑपरेटर मैं साई पे लगा रहा हूँ तो मान लेता हूँ मुझे ए साई मिल रहा है, एंड आपको मैं लगा रहा हूँ ए ऑपरेटर फाई पे तो मुझे बी फाई मिल रहा है। ये बेसिकली आइगन वैल्यू इक्वेशन है, आपने पढ़ा होगा। तो ये आइगन वैल्यू इक्वेशन ये है। एंड देन अगर मैं इसको अब इस वाले एक्सप्रेशन को मैं सॉल्व करने जाऊँ तो आपका ये क्या हो जाएगा, हम्म, आपका ये हो जाएगा ए फाई, ये ऑपरेटर फाई आपका बी फाई के इक्वल है, एंड आपका ये हो जाएगा ए ऑपरेटर साई, ये आपका ए साई के इक्वल है। तो अपने ये ब्रैकेट नोटेशन बेसिकली मैंने यूज करा है, उसमें हम लोग बेसिकली सॉल्व करते हैं कोई भी हमारा क्वांटम मैकेनिकल ऑपरेट ऑपरेटर का जो भी कुछ हमें सॉल्व करना होता है तो उसी में सॉल्व करते हैं। तो मैं बी को बाहर ले सकता हूँ, साई टाइम्स फाई है ना आपका। अगर ये ब्रा में होता है तो ये इसका कॉन्जुगेट बाहर आता है, ये अगर कैट में रहता तो सिंपली वो बाहर आता है कांस्टेंट, बट इसका वो कॉन्जुगेट बाहर आएगा, आ जाएगा साई फाई, ठीक है। अगर मैं फर्दर इसको लिखूँ तो आपका ये हो जाएगा B minus A conjugate bracket psi phi equals to zero. हाँ, ये हमारा एक एक्सप्रेशन बन के आया। अब हमें डिफरेंट केस लेना पड़ेगा कि क्या डिफरेंट केस पॉसिबल है। तो अगर मैं यहाँ से इसको और पहला केस ले लेता हूँ कि आपका जो दोनों ये जो वेव फंक्शन है ये सेम वेव फंक्शन है, मीन्स आपका साई एंड फाई सेम है। Case one, psi and phi are same. और हाँ, अगर यहाँ पे अगर मैं बताऊँ तो यहाँ पे अगर ये एक्सप्रेशन जीरो के बराबर है तो ये जीरो के बराबर कब हो सकता है, या तो आपका बी माइनस जो ए कॉन्जुगेट है वो जीरो हो, या फिर आपका जो ब्रैकेट में आपका साई एंड फाई है ये जीरो हो, या फिर दोनों जीरो हो। तो आपका तीन कंडीशन में ये एक्सप्रेशन फुलफिल हो सकता है। तो अगर मैं यहाँ पे लूँ तो अगर दोनों में सेम लेता हूँ तो अगर मैं दोनों सेम लेता हूँ तो साई कॉमा साई अगर सेम है तो किसी को भी रिप्लेस कर सकता हूँ मैं, फाई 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 या फिर साई साई लिख सकता हूँ। तो ये आपका ये जीरो में रखना होगा, या फिर आपका यहाँ पे आपका आइगन वैल्यू भी सेम हो जाएगा आपका यहाँ पे ए माइनस, अगर मैं यहाँ पे अगर सेम अगर आप लोग लूँगा तो आपका बी एंड ए भी इक्वल हो जाएगा, क्योंकि आपका सेम आइगन वैल्यू देंगे फिर वो, तो आपका मैं इसको रिप्लेस कर सकता हूँ ए माइनस ए स्टार, ये जीरो हो जाए फिर दोनों जीरो हो जाए। तो आप देख सकते हो ये जीरो नहीं हो सकता कभी भी, ये आपका जीरो हो नहीं सकता, आपका यही जीरो हो सकता है। तो यहाँ से आपको पता चला कि आपका ए और ए जो कॉन्जुगेट होगा वो इक्वल होगा। इसका मतलब आपका जो ये आपका कॉन्जुगेट है वो इक्वल है। ये किस केस में होता है, जब आपका जो ए हो रियल वैल्यू हो, अगर वो रियल हो तभी आपका ये इक्वल होता है, अगर आपका इमेजिनरी होता तो फिर ये इक्वल नहीं होता, तो आपका ये कैंसिल आउट हो गया यहाँ से। कॉम्प्लेक्स या फिर इमेजिनरी होता तो ये इक्वल नहीं होता। अब दूसरा अगर मैं केस लूँ, केस सेकेंड, तो केस सेकेंड में अगर मैं केस सेकेंड लूँ तो इसमें मैं एक सेम ना मान के डिफरेंट मानता हूँ, आर डिफरेंट, तो इस केस में आपका क्या हो जाएगा, साई फाई ब्रैकेट में ये जीरो हो सकता है या फिर आपका B minus A star zero हो सकता है। बट इस केस में आपका ये जीरो नहीं होगा, क्योंकि आप जानते हो कि अगर हमने डिफरेंट लिया है तो सेम आइगन वैल्यू तो देंगे नहीं और डिफरेंट आइगन वैल्यू देंगे, तो आपका ये वाला एक्सप्रेशन मैथमेटिकली नहीं हो सकता सही। तो फिर बचा आपका ये, तो आप जानते हो ये कंडीशन कब फुलफिल होता है, जब आपके ये आपके ऑर्थो नॉर्मल होते हैं, आपका ऑर्थो नॉर्मल होता है उस केस में आपका ये फॉलो होता है। इसका मतलब आपका ये रियल एंड सॉरी ऑर्थो जब गोनल होते हैं तो आपका इस केस में ये हो जाएगा कि जब रियल एंड ऑर्थोगोनल हो, इस वाले केस में आपका फिर ये जो कंडीशन है eigen value corresponding to Hermitian operator आपका रियल होना चाहिए, जो आइगन फंक्शन होना चाहिए वो ऑर्थोगोनल होना चाहिए, तो आपका ये वाला सेटिस्फाई हो जाएगा। सही ऑप्शन आपका बी होना चाहिए, तो यस बिल्कुल बी सही ऑप्शन है। ऑर्थोनॉर्मल के लिए आपको ये आपको वन के इक्वल होना चाहिए था, बट वो वन के इक्वल नहीं है तो इसलिए ऑर्थोगोनल में रखेंगे हम। तो आपका ये हो गया। तो आपको ध्यान रखना है कॉन्सेप्ट जो कुछ हर्मिशियन ऑपरेटर के जो क्या प्रॉपर्टीज होती है, फिर उसके अलावा कैसे हम लोग सॉल्व करते हैं ब्रैकेट नोटेशन में, क्या उसका कुछ जब जैसे मैंने यहाँ पे कॉन्जुगेट लिया तो कॉन्जुगेट कब लेते हैं, कब सिंपली बाहर लेते हैं, तो आपको ये सॉल्व करके देखना पड़ेगा। तो ऐसे क्वेश्चन को आप और भी सॉल्व कीजिएगा। तो चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो बेसिकली हमारा ये एक क्वेश्चन, हाँ हमें एक डाइल्यूट सोल्यूशन दिया हुआ है के सी एल का, जिसको हमने प्लेस करा है between two platinum electrode, between two platinum electrode हमने प्लेस करा है, the distance of having a distance of ten centimetre. तो सर मैं इसको डायग्राम बना देता हूँ। तो अगर मैं प्लेटिनम ये दो इलेक्ट्रोड बोल दूँ, फर्स्ट एंड सेकंड, तो इसके बीच का डिस्टेंस हमने टेन सेंटीमीटर लिया है, ठीक है, and a potential difference of six volt, and दोनों के बीच में जो पोटेंशियल अप्लाई करा है हमने ये सिक्स वोल्ट का करा है, ठीक है। And then was applied, how much distance will be travel by K plus ions in two hours at twenty five degree centigrade. Means K plus ion का कुछ यहाँ पे प्रेजेंट होंगे, कितना डिस्टेंस ये टू आवर में करेंगे। तो अगर मैं बात करूँ तो अपने पढ़ा होगा मोबिलिटी, आयनिक मोबिलिटी का पढ़ा होगा, इसका फॉर्मूला क्या होता है, आयनिक वेलोसिटी अपॉन में पोटेंशियल ग्रेडियंट।
आपका ये इक्वल होता है, अगर मैं यहाँ पे बात करूँ कैटायन के फॉर्म में बात करूँ तो आपका वी प्लस जो वेलोसिटी हो गई अपॉन में आपका जो ग्रेडियंट लग रहा है, मीन्स कितना पोटेंशियल आप लगा रहे हो अपॉन कितना सेपरेशन है उनके बीच में। और इसका एक और आपका फॉर्मूला होता है एक्सप्रेशन, आपका जो मोबिलिटी का फॉर्मूला होता है वो होता है lambda plus upon Z plus into F, means आपका जो मोलर कंडक्टेंस है इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे अपॉन उसका जो चार्ज है आयन का एंड then Faraday's constant. तो आप देख सकते हो कि मैं आर एच एस साइड को इक्वेट कर सकता हूँ कि दोनों आपको क्या कहते हैं आयनिक मोबिलिटी ही दे रही है, तो यहाँ पे आपका हो जाएगा क्या, V plus upon delta phi over D L will be equals to your lambda plus upon Z plus into F. तो अब कुछ यहाँ पे मैं अगर देखता हूँ वैल्यूज़ क्या क्या मुझे गिवन है, तो यहाँ पे हमें गिवन है कितना ये डिस्टेंस ट्रेवल करेगा। तो डिस्टेंस का फॉर्मूला आप जानते हो, डिस्टेंस बराबर क्या होता है आपका, मीन्स स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है, और डिस्टेंस इक्वल टू आपका हो जाएगा स्पीड इनटू टाइम। तो ठीक है, तो यहाँ पे अगर मैं पुट करूँ तो यहाँ पे मुझे बेसिकली वेलोसिटी का पुट करना है, तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ डिस्टेंस बाय टाइम। तो कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा डी, कितना टाइम ले रहा है वो टू आवर ले रहा है, तो two into sixty time sixty, ठीक है। एंड देन आपका जो डेल्टा फाई मतलब कितना हमने पोटेंशियल अप्लाई करा है, तो वो हमने कितना सिक्स अप्लाई करा है, सिक्स वोल्ट का। एंड देन आपका जो ये है सेपरेशन कितना आपका टेन, सेपरेशन आपका, हाँ जो इलेक्ट्रोड के बीच जिसके बीच हमने पोटेंशियल अप्लाई करा है वो टेन सेंटीमीटर का है, तो ये हम अपना ये हो गया। एंड देन आपका लैम्डा प्लस, लैम्डा प्लस कितना दे रखा है हमें, लैम्डा प्लस हमें दे रखा है seventy three point five two siemens centimetre square equivalent inverse. And then आपका जो जेड प्लस होगा के प्लस पे प्लस वन चार्ज रहता है, and Faraday's constant nine six five zero zero. और मैं यूनिट चेक कर लेता हूँ आपका, ठीक है। डिस्टेंस तो हमें निकालना है, टाइम हमने ले लिया किसमें सेकेंड में ले लिया, देन हमें सिक्स वोल्ट हमने अप्लाई करा कितना टेन सेंटीमीटर के करस्पॉन्डिंग, ठीक है। तो अगर मैं इसको जो हमारा टेन सेंटीमीटर है इसको मैं मीटर में कन्वर्ट कर दूँ तो कितना आपका हो जाएगा, ये पॉइंट वन हो जाएगा आपका। एंड आपका जो ये seventy three point five two है ये आपका कितना सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो इसको आपका करना होगा मल्टीप्लाई किससे, टेन एस पावर माइनस फोर से मीटर में अगर आपको चेंज करना है तो, ठीक है। सारे आपका लगभग एस आई में आ चुके हैं। अब इसको यहाँ से आप डी की वैल्यू निकाल सकते हो इजीली। तो इसको मैं अगर सॉल्व करूँ तो D upon two times यहाँ आपका three six zero zero into point one upon six, यहाँ पे आपका हो जाएगा seventy three point five two into ten power minus four, नीचे में आपका nine six five zero zero, ठीक है। अगर मैं इसको फर्दर यहाँ से सॉल्व करूँ यहाँ से तो डी की वैल्यू आ जाएगी seventy three point five two into ten power minus four into आपका हो जाएगा कितना six into two into three six zero zero upon में आपका आ जाएगा nine six five zero zero into zero point one, ठीक है। इसको मैं सॉल्व करता हूँ तो ये कितना वैल्यू आ रहा है zero point zero three two nine, ये हमारा मीटर में आएगा, हमने एसआई में सब कुछ कन्वर्ट कर दिया था। तो इसको अगर मैं सेंटीमीटर में कन्वर्ट करूँ तो एक मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होता है, तो आपका आ जाएगा कितना थ्री पॉइंट टू नाइन सेंटीमीटर। हाँ, तो आपका ये वैल्यू है three point two nine two centimetre, ठीक है। तो क्या फाइनल एक्सप्रेशन आ गया। तो बस हमें यहाँ पे वही ध्यान रखना था कि हमारा क्या जो फॉर्मूला क्या होता है, हमें फॉर्मूला को माइंड में रखना था एंड then जो हमारा गिवन डेटा था उसको पुट करना था, यूनिट को कांस्टेंट रखना था, इसलिए मैंने पहले कन्वर्ट कर लिया जितने भी सेंटीमीटर में थे मीटर में, ताकि सारा यूनिफॉर्म हो जाए एंड then last में वापस से इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर दिया, तो आपका सही ऑप्शन सी हो जाएगा। तो ठीक है, ये आपका ये क्वेश्चन था। तो ठीक है, इतना ही क्वेश्चन था। ठीक है, चलिए आज के लिए तो मैंने बेसिकली जो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मुझे लगे वो मैंने आपको करा दिया क्वेश्चन, और भी आप प्रैक्टिस करना, मैं इतने क्वेश्चन से मैं जानता हूँ कुछ नहीं होने वाला है, आपको और भी प्रैक्टिस की नीड है, तो आप प्रैक्टिस करो। अगर कुछ आपको डाउट्स हो तो आप कंसल्ट करो, मैं, आप कमेंट सेक्शन में कर देना या फिर आप कंसर्न टीम से बात कर लेना, आपके डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। आप प्रैक्टिस करो, दो दिन का टाइम रह गया, रिवाइज करो अच्छे से, प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करो एंड कॉन्फिडेंट, कॉन्फिडेंस रखो, आपका अच्छा मार्क्स आने वाला है इस बार, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो ठीक है, मैं अलविदा लेता हूँ आप लोगों से, तो आज के लिए इतना ही था। तो फिर मिलते हैं फिर अगले कभी नेक्स्ट सेशन में, मुलाकात कभी होगी तो चलते हैं, बाय बाय।